Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। आज इस tarot कार्ड में हम जानने की कोशिश करेंगे tarot कार्ड्स के थ्रू कि आपके पर्सन, आपके पार्टनर जिससे आप प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, लेकिन अभी कुछ परेशानियां हैं या पर्सन का स्वभाव चेंज हुआ है, ये पर्सन अच्छी तरह से आपसे बात नहीं कर रहे, no contact सिचुएशन आपको दिया है, या फिर आपकी कॉल मैसेजेस का रिप्लाई नहीं दे रहे हैं, आपको शक होता है कि क्या पर्सन रिश्ता तोड़ना चाहते हैं, तो सब सवालों के जवाब इस tarot कार्ड के थ्रू हम ढूंढने की कोशिश करेंगे। आज हम करेंगे tarot card reading, साथ ही साथ पेपर पर हम करेंगे candle wax reading और जानने की कोशिश करेंगे कि आपके पर्सन आखिर में क्या चाहते हैं। साथ ही साथ ये जानने की कोशिश करेंगे कि उनका अगला कदम क्या होगा। तो प्लीज़ अपने पर्सन को याद कीजिए ताकि उनकी एनर्जी यहाँ पर कनेक्ट हो सके और हमको एक्यूरेट गाइडेंस मिल सके। तो tarot कार्ड्स के थ्रू हम जानेंगे। जनरल रीडिंग है तो जो भी रेजोनेट होता है वही लीजिए, बाकी का छोड़ दीजिए, किसी और की एनर्जी हो सकती है। पर्सनल रीडिंग के लिए आपको मुझे व्हाट्सएप पर सिर्फ मैसेज करना है। अभी भी इतना बताने के बाद लोग मुझे डायरेक्ट कॉल करते हैं, तो कॉल मत कीजिए, कॉल लेने को मेरे पास टाइम नहीं होता है, बहुत सारे काम होते हैं। तो जब मुझे व्हाट्सएप के थ्रू पता चलता है कि आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए, तभी आपको मैसेजेस मिल जाएंगे, डिटेल्स मिल जाएंगे, वहां पर आप बुक कर सकते हैं अपने लिए पर्सनल रीडिंग। जब आपको लगता है कि आपका मेजर प्रॉब्लम है या बहुत दिन से no contact सिचुएशन है, या फिर health related, career related, love life के बारे में, फैमिली के बारे में जान सकते हैं। साथ ही साथ आपको रेमेडीज भी दिए जाती हैं, आ, कौन से क्रिस्टल्स आपके लिए सही रहेगा, नेम करेक्शन भी आप कर सकते हैं। अपने बच्चे का नयन, अगर आ, छोटा बच्चा है, नाम रखना है तो कौन सा नाम आपको रखना चाहिए, आ, अगर आपने सोचा है तो क्या वो आगे जाकर उनका फ़ायदा होगा बच्चे का या नहीं होगा, फ्यूचर कैसा रहेगा, सब सवालों के जवाब आपको पर्सनल रीडिंग में मिल जाते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा डिटेल में रीडिंग लेते हैं तो वहाँ पर आपकी कुंडली के बारे में भी आपको बताया जाता है कि अभी आपका कौन सी दशा चल रही है, कौन सी अंतर्दशा है, क्या आपको उपाय करना चाहिए, आ, किस साल में आपको आ, करियर अच्छा रहेगा, फाइनेंशियल लॉस अगर है तो का, कौन सा बिजनेस आपको करना चाहिए, सब डिटेल में रीडिंग किया जाता है। तो चलिए अपने पर्सन को याद कीजिए, तीन से सात बार उनका नाम लीजिए और देखते हैं इस रीडिंग में कि आज उनकी current feelings क्या है आपको लेकर, या फिर नेक्स्ट तीन दिन में क्या बदलाव आएगा उनकी सिचुएशन में, उनकी सोच में, ये जानने की कोशिश करेंगे। एंजल्स यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड करें, एंजल्स एंड डिवाइन मुझे प्लीज गाइड कीजिए, आर्कएंजल माइकल, आर्कएंजल राफेल मुझे प्लीज गाइड करें। सबसे पहला कार्ड नेगेटिव थॉट्स का आया है, फाइव ऑफ सोर्ड्स।
फाइव ऑफ सोर्ड्स एक नेगेटिव कार्ड है जहां पर पर्सन बहुत ज़्यादा टेंशन में है, डिप्रेशन में है। इस पर्सन का दिल टूटा हुआ मुझे नजर आता है, कहीं ना कहीं आपका भी दिल टूटा है। ये पर्सन चाह कर भी ना डिसीजन नहीं ले पा रहे, ट्रैप सिचुएशन में है। इनको किसी ने अटका कर रखा है या किसी ने फंसा कर रखा है। इनकी खुशियां आपके साथ जुड़ी हुई है ऐसा मुझे फील होता है, क्योंकि क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है तो सब कुछ होने के बावजूद इस पर्सन के पास हो सकता है कि गाड़ी है, बंगला है, आ, सब कुछ है, बैंक बैलेंस है, लेकिन खुशी नहीं है, अकेलापन मुझे दिखाई देता है। Bottom of the deck eight of cups. तो ये पर्सन कुछ आ, लगता है कि इनका पास्ट बहुत बुरा रहा है, जैसे कि पास्ट में किसी के साथ रिलेशनशिप में रहे हैं, वहाँ पर ये पर्सन को धोखा मिला है और कहीं ना कहीं इस पर्सन को उस पास्ट की याद आकर बहुत ज़्यादा परेशानी होती है कि इनको कैसे इतने अच्छे होकर भी इनको कैसा धोखा मिला। हो सकता है ये पर्सन का डिवोर्स भी हुआ है, जिसके साथ आप डील करते हैं, एक डिवोर्स ही हो सकते हैं। तो कहीं ना कहीं यही मुझे यहाँ पर दिखाई देता है कि third party कहीं ना कहीं इस पर्सन के, ये पर्सन बैलेंस में आना चाहते हैं, एक अच्छा वक्त आपके साथ नई शुरुआत करना चाहते हैं। पेज ऑफ पेंटिकल्स, आप आपकी एज से इनकी एज कम है ऐसा मुझे फील होता है। ये पर्सन ट्रैवल करके आना चाहते हैं आपकी तरफ, नई शुरुआत यहाँ पर दिखाई देती है और सोच विचार बहुत ज्यादा कर रहे हैं। तो ये पर्सन की हालत अगर अभी देखी जाए ना तो ऐसी है जैसे कि ये पर्सन न्यू बिगनिंग तो चाहते हैं, कहीं ना कहीं ये पर्सन ने बहुत ही बुरा वक्त देखा है अपनी जिंदगी में, बहुत परेशानियां झेली है और जब आप आए इस पर्सन की जिंदगी में तो कहीं ना कहीं खुशी आई थी इस पर्सन की जिंदगी में। लेकिन कहीं ना कहीं जो पास्ट है ना, जैसे कि अगर ये पर्सन ने अभी अभी डिवोर्स लिया है तो कहीं ना कहीं वो पास्ट ट्रॉमा इस पर्सन को बहुत ही मेंटली डिस्टर्ब कर रहा है। कहीं ना कहीं टेंशन, डिप्रेशन, रात को नींद नहीं आती है। तो कहीं ना कहीं ये सोच सोच में पड़ जाते हैं कि सच में इनको आगे बढ़ना चाहिए आपके साथ या फिर आपके साथ इनको फिर से धोखा मिलेगा तो ये सहन नहीं होगा, क्योंकि आखिर में वो भी इंसान है, उनको भी फीलिंग्स है। ये पर्सन आपके एज में कम दिखाई देते हैं। टेम्परेंस का कार्ड यही कहने की कोशिश करता है कि एंजल्स की ब्लेसिंग्स है, डिवाइन कनेक्शन है, ये सोलमेट कनेक्शन है। तो कहीं ना कहीं अगर ये पर्सन पहले किसी रिश्ते में थे तो हो सकता है कि वो कार्मिक रिलेशनशिप था जहां पर इस पर्सन को, आपके पार्टनर को सिर्फ परेशानी मिली है या फिर आपको सिर्फ परेशानी और दुख दर्द मिला था पास्ट में और अभी किसी और के साथ आप नई शुरुआत करना चाहते हैं या फिर पार्टनर आपके साथ शुरुआत करना चाहते हैं। न्यू बिगनिंग जरूर होगी लेकिन थोड़ा सा वक्त लगेगा। यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है जैसे कि अगस्त महीना बहुत से लोगों के लिए अच्छा रहेगा, नहीं तो यहाँ पर दिसंबर महीना, सितंबर महीना बहुत ही अच्छा रहेगा। कुछ लोगों के लिए फरवरी तक बहुत ही अच्छा वक्त रहने वाला है, ऐसा यहाँ पर मुझे दिखाई देता है। लकी नंबर्स जो यहाँ पर आए हैं वो एक नंबर है, तेरह नंबर है, चौदह नंबर आया है, नौ नंबर यहाँ पर लकी है। तो कहीं ना कहीं एक बुरा वक्त खत्म होकर अच्छा वक्त शुरू होने वाला है, लेकिन पर्सन की तबीयत ठीक नहीं है, पर्सन के ऊपर नेगेटिव थॉट्स अभी है, कुछ वक्त लगेगा। जैसे कि दो हफ्ते में अगर no contact सिचुएशन है तो दो हफ्ते में यहाँ पर मुझे कांटेक्ट होते हुए नजर आता है। तो अभी हम candle wax की थ्रू भी जानने की कोशिश करेंगे कि आपके पर्सन की क्या है current feelings. कैंडल के फ्लेम के ऊपर फोकस करना है आपको और उस पर्सन का नाम लेना है तीन से सात बार ताकि उनकी एनर्जी यहाँ पर कनेक्ट हो सके। एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड करें, आर्कएंजल माइकल मुझे प्लीज गाइड करें। प्लीज पॉजिटिव रहकर उस पर्सन को जरूर याद कीजिए जिनके बारे में आ, आप जानना चाहते हैं कि वो इस वक्त क्या सोच रहे हैं। मुझे यहाँ पर ये लगता है ना जैसे कि ड्रॉप्स गिर रहे हैं कि पर्सन की तरफ से मूवमेंट बहुत स्लो है। आ, क्या है ना कि आ, जैसे इस रीडिंग में आया था tarot card reading में कि पर्सन की ज़िंदगी में बुरा वक्त रहा है, जैसे कि पर्सन का ब्रेकअप हो चुका है पहला, या फिर पर्सन का पहला आपके पार्टनर का डिवोर्स हो चुका है, या पर्सन को किसी ने चीट किया है। तो अभी वो सोच समझ कर आगे बढ़ना चाहते हैं और इनकी मूवमेंट बहुत ही स्लो है। तो अगर आप चाहते हैं कि जल्दी जल्दी मेरे साथ शादी करो या जल्दी से कमिटमेंट दे दो, तो नहीं, इस पर्सन को बुरे वक्त से निकलने में टाइम लगेगा। तो कहीं ना कहीं आपको पेशेंस रखना बहुत ही ज़रूरी है। पर्सन ऐसा नहीं है कि आपका साथ छोड़ेंगे, आपको धोखा देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये पर्सन, ये पार्टनर आपका साथ देना चाहते हैं, वो भी ज़िंदगी भर का, लेकिन थोड़ा सा वक्त मांग रहे हैं ताकि वो सब कुछ सही करे। क्योंकि जब तक आपके पार्टनर की एनर्जी पॉजिटिव नहीं होती ना, तब तक वो आपको खुशियां नहीं दे सकते। तो कहीं ना कहीं उसकी वजह से पीछे हट रही है पार्टनर कि अगर मैं मेरे होने वाले न्यू पार्टनर को यानी आपको अगर खुश नहीं रख सकता तो ये रिश्ता जोड़कर क्या फ़ायदा। तो कहीं ना कहीं अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं वो पर्सन, अपने आप को तैयार कर रहे हैं कि आपके काबिल हो सके, आपके फ्रिक्वेंसी के साथ मैच कर सके। हो सकता है कि आपका पहला रिश्ता है, लेकिन ये पर्सन का पास में किसी के साथ रिश्ता रहा है और बैड एक्सपीरियंस रहा है, क्योंकि इंसान की ज़िंदगी में बुरा वक्त आता है, अच्छा वक्त आता है और हर दिन इंसान कुछ ना कुछ सीख कर ही आगे बढ़ता है कि मुझे ये गलती नहीं करनी है या ऐसा नहीं करना है। तो कुछ बातें हैं इस पर्सन के दिमाग में ना, जो घूमती रहती है, चलती रहती है। शायद ये पर्सन इंट्रोवर्ट है, यानी कि कम बात करते हैं, सब कुछ अपने दिल का हाल बयां नहीं करते आपके सामने। इनको टाइम लगता है एक्सप्रेस होने में। जैसे कि कोई होता है ना इंसान, उसको हम पूछते हैं अरे यार मुझे बताओ तुम्हारी शक्ल ऐसी क्यों है, तुम्हारी आंखों में मुझे दिखाई देता है, तुम नाराज़ हो, मुझे बताओ। ऐसा मतलब ज़बरदस्ती जब करेंगे तभी वो बताते हैं। तो ये इस टाइप के पर्सन है ना कि अपना दुख छुपाते हैं और बाहर से ऐसे दिखाएंगे जैसे कि वो बहुत खुश हैं, लेकिन सच में अगर देखा जाए तो खुश नहीं है, दुखी है। दुखी इस चीज़ से है ना कि वो यही सोच रहे हैं कि क्या वो रिश्ता निभा पाएंगे आपके साथ, आपको खुश रख पाएंगे। अगर अभी no contact सिचुएशन है तो ये पर्सन यही सोच रहे हैं कि आपके साथ अगर रिश्ता निभाना है तो इनको हंड्रेड परसेंट देना है, और अभी इस वक्त ये आपको हंड्रेड परसेंट खुशियाँ दे सकते हैं या नहीं दे सकते, उसमें खुश कंफ्यूज्ड है, कंफ्यूजन की एनर्जी दिखाई देती है। लेकिन अभी जब फुल मून हुआ है, पूर्णिमा की एनर्जी अभी आई है, तो ये पर्सन के ऊपर आ, उस एनर्जी का इफेक्ट हुआ है पॉजिटिवली, सकारात्मक एनर्जी कहीं ना कहीं इस पर्सन को कहता है, उनका अंतर्मन इस पर्सन को ये कहने की कोशिश करता है कि रिश्ता तुम्हारे लिए सही रहेगा, आगे बढ़ो। तो ये पर्सन का मुझे, जैसे मैंने कहा ना कि मुझे ये दिखाई देता है कि ये पर्सन के कदम तो बढ़ रहे हैं आपकी तरफ, लेकिन धीरे धीरे थोड़ा सा टाइम लगेगा इस पर्सन को सेटल होने में, आपके साथ कंफर्टेबल होने में, तो ऐसा मुझे लगता है। नेक्स्ट मुझे यहाँ पर ये लगता है ना जैसे कि ये पर्सन चाहते हैं कि आपको हर खुशी दे। आ, ऐसा आपको नहीं लगना चाहिए कि ये पर्सन कमिटमेंट दे या फिर शादी करे उसके बाद आपको पछताना ना पड़े या पछतावा नहीं होना चाहिए। आपको लगना चाहिए ना कि सच में ये पर्सन, और ये मुझे ये भी लगता है जैसे कि ये सोलमेट कनेक्शन, डिवाइन कनेक्शन आप दोनों का है, जो कि आप दोनों को एक दूसरे की तरफ सेम फीलिंग्स है, सेम मतलब वो जो फील करते हैं वो आप भी फील करते हो, या फिर आपके पार्टनर को जब तकलीफ होती है तो आपके आंखों में आंसू आ जाते हैं, आप सोचते हैं ऐसा क्यों, तो कहीं ना कहीं ये सोलमेट कनेक्शन है, उनकी तकलीफ आपसे देखे नहीं जाते और ना ही आपकी तकलीफ आपके पार्टनर देख सकते हैं, भले वो एक्सप्रेस करे ना करे। आपके पार्टनर मेल हो सकते हैं, फीमेल हो सकते हैं, मैरिड हो सकते हैं, सिंगल हो सकते हैं, किसी भी टाइप के रिलेशनशिप में आप हैं, सबके लिए एनर्जी ही है कि आपके पार्टनर आपकी खुशी चाहते हैं, लेकिन अगर आ, उनको आपके साथ आगे रिश्ता रखना है तो थोड़ा वक्त चाहते हैं कि वो प्रिपेयर करें, तैयार हो जाएं कि आपके साथ आगे बढ़े, कंटिन्यू करें इस रिश्ते में ऐसा।
तो यहाँ पर मुझे जो राशि स्ट्रांगली दिखाई देती है वो है कैंसर यानी कर्क राशि, क्योंकि यहाँ पर क्रैब का सिंबल बना हुआ है तो कर्क राशि मुझे दिखाई देती है। नेक्स्ट मुझे यहाँ पर टॉरस यानी कि वृषभ राशि, वर्गो, कन्या राशि दिखाई देती है यहाँ पर मुझे। एंजल्स की ब्लेसिंग्स है इस रिश्ते के ऊपर। जैसे मैंने कहा ना कि डिवाइन कनेक्शन हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर देखिए एंजल विंग्स फॉर्म हुए, तो ये डिवाइन कनेक्शन होगा कहीं ना कहीं। एंजल्स और यूनिवर्स ने ना इस पर्सन को आपके सामने लाया है, आपके कांटेक्ट में लाया है। अचानक ये पर्सन आपके कांटेक्ट में आए हैं। हो सकता है मैट्रिमनी साइट हो या फिर और कोई सोशल मीडिया हो जहाँ पर ये पर्सन आपको मिले हैं और उनसे बातचीत करते करते आपको एक अलग फीलिंग आई है जो इसके पहले नहीं आई होगी। तो कहीं ना कहीं ये इसलिए है क्योंकि ये पास्ट लाइफ कनेक्शन भी हो सकता है। तो divine connection, past life connection कहीं ना कहीं सिमिलर होता है। अगर पिछले जन्म में आप दोनों ने यही वादा किया था एक दूसरे से कि अगले जन्म में हम एक साथ फिर से मिलेंगे या ये सात जन्मों का रिश्ता होगा, तो कहीं ना कहीं पिछले जन्म में भी आप पार्टनर्स रहे होंगे। तो इस जन्म में भी आपको वो स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन है और आप सोचते भी होंगे कि क्यों मुझे इस पर्सन की याद आती है ट्वेंटी फोर बाई सेवन, और कहीं ना कहीं जितना आप तड़पते हैं वो भी तड़पते हैं वहाँ पर। तो ये दोनों के भी समझ में नहीं आता है इस रिश्ते में कि आगे फ्यूचर क्या होगा, क्योंकि अभी तो हालत बहुत ही बिगड़ती जा रही है दिन ब दिन, जैसे दूरियां बढ़ती हैं ना तो परेशानी भी होती है, ऐसा फील होता है आपको भी और आपके पार्टनर को भी कि ये परेशानी इतनी है, आगे कैसा रहेगा दोनों का रिश्ता, ये सोच रहे हैं दोनों भी सोच रहे हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ आपके पार्टनर सोच रहे हैं। तो ये दिल का रिश्ता है क्योंकि यहाँ पर दिल का सिंबल बन रहा है, तो दिल का रिश्ता मुझे दिखाई देता है। कहीं ना कहीं आपके दिल में और किसी के लिए जगह नहीं है। और अगर आपने इसके पहले, जैसे कि मैंने कहा ना कि मैट्रिमनी साइट पर बहुत से लोगों से मिले होंगे या मुलाकात हुई होगी, इंटरेक्शन हुआ होगा या फिर रिश्ते आए होंगे, लेकिन इस पर्सन के साथ जैसा आपका पॉजिटिवनेस आपको फील होता है या फिर पॉजिटिव वाइब्स आपको आती है इस पर्सन से, वो और किसी के पास या और किसी के साथ आपको नहीं आती। तो ये खास बात है इस पर्सन की कि वो आपको पॉजिटिव फील करवाते हैं, कहीं ना कितने भी टेंशन में क्यों ना हो। इस पर्सन का अगर एक भी कॉल आपको आता है तो आपको आपका दिन बहुत अच्छा जाता है, आपका मूड तो बहुत ही फ्रेश हो जाता है। तो यही कनेक्शन इसे कहते हैं कि डिवाइन कनेक्शन है, ऊपर से बनाया हुआ आपका रिश्ता है या फिर पिछले जन्म का आपका रिश्ता हो सकता है जिसके वजह से आप इस जन्म में मिले हैं। चाहे आप अलग-अलग कास्ट से बिलोंग करते हैं, चाहे आपकी एज में डिफरेंस है, चाहे आप अलग-अलग जगह से हैं, तो भी ऐसे ही नहीं मिले आप। ये आपके डेस्टाइन पार्टनर, आपकी तकदीर में लिखा था, वो पहले से ही लिखा हुआ था इस पर्सन से मिलना, इसलिए आप मिले हैं।
यहाँ पर मुझे ये लगता है जैसे कि आप हनुमान जी को बहुत मानते हैं, हनुमान जी के मंदिर में जाते हैं और जब भी आपको कोई मुश्किलें होती हैं तो हनुमान जी के ऊपर बहुत विश्वास है और कहीं ना कहीं आपको जो भी आपके प्रॉब्लम्स हैं, जो भी तकलीफ़ें, आपकी कठिनाइयों का सामना आप जो करते हैं आपकी ज़िंदगी में, वहाँ पर हनुमान जी आपको हेल्प करते हैं। ऐसी एनर्जी यहाँ पर आ रही है। साथ ही साथ यहाँ पर मुझे ये भी लगता है किसी का मंगल भारी है, मंगल की एनर्जी अगर आपकी बहुत ज़्यादा है तो हनुमान जी आ, की रेमेडी आपको ज़रूर करनी चाहिए। हनुमान जी के मंदिर में जाना चाहिए, हनुमान चालीसा आपको पढ़ना चाहिए। बहुत से रेमेडीज़ हैं जो आपकी करनी चाहिए। अगर मंगल की रेमेडी आप नहीं करते तो शादी में प्रॉब्लम्स आती हैं, शादी में डिलेज आ जाते हैं, करियर में ग्रोथ सक्सेस नहीं मिलता है, आपके एक्सीडेंट हो सकते हैं, आपकी सर्जरी हो सकती है। अगर मंगल भारी है तो तो ये कुंडली से ही पता चलता है कि आपका मंगल कैसा है, किस स्थान में है। यहाँ पर मुझे ऐसा भी क्यों लगता है पता नहीं कि किसी की बुरी नज़र लगी है इस रिश्ते को और कहीं ना कहीं ये रिश्ता जैसे कि ना हमेशा खुशी आपकी ज़िंदगी में आती है इस रिश्ते में, लेकिन कुछ दिन के बाद ये पर्सन जैसे कि आपको इग्नोर करने लगते हैं। यहाँ पर दो आंखें और किसी इंसान की इसमें कोई फीमेल है, कोई फीमेल मुझे यहाँ पर दिखाई देते है जिसकी एनर्जी इस पर्सन को आपसे दूर करने की कोशिश करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं फीमेल बॉडी फिगर बना हुआ है, तो कोई फीमेल है इस पर्सन के ज़िंदगी में है या पहली थी जो कि नहीं चाहती कि ये पर्सन मूव ऑन करे या पर्सन खुश रहे अपनी ज़िंदगी में। बहुत जेलस टाइप की लेडी मुझे दिखाई देती है जो कि नहीं चाहती कि पर्सन आपके आपके साथ रिश्ता जोड़े और खुश रहे अपनी ज़िंदगी में। तो कहीं ना कहीं अगर ये पर्सन को कोई रोकना भी आ, कोशिश करेगा, रोकने की कोशिश या इनका माइंड चेंज करने की कोशिश, तब भी ये पर्सन अपने दिल की बात मानने वाले हैं। जैसे मैंने कहा ना कि यहाँ पर स्ट्रांगली मुझे एरीज राशि भी दिखाई देती है, यानी कि मेष राशि, साथ ही साथ यहाँ पर मुझे टॉरस यानी कि वृषभ राशि दिखाई देती है। तो ऐसे लोग जो होते हैं ना, किसी भी मुसीबत का सामना कर सकते हैं, इनको किसी की ज़रूरत नहीं होती है, ये अपने दिल के मालिक होते हैं और अपनी दिल की बात सुनते हैं। इनका जहाँ पर रिश्ता जुड़ा तो हंड्रेड परसेंट निभाएंगे वहाँ पर, और जिनके साथ इनका नहीं जमता वो उनसे दूर चले जाते हैं। तो इस टाइप के पर्सन पर्सनैलिटी मुझे आपके पार्टनर की दिखाई देती है, जहाँ पर आपके साथ ये कंफर्टेबल, जैसे कि आप उनके साथ कंफर्टेबल फील करते हैं, आपको खुशी महसूस होती है, तो वैसे ही खुशी आपके साथ वो महसूस करते हैं और वो आपको खोना नहीं चाहते, इस रिश्ते को आगे लेकर जाना चाहते हैं, इस रिश्ते को नाम देना चाहते हैं।
तो जब से पहचान हुई है ना आपकी और इस पार्टनर की, ये पर्सन को बहुत ज़्यादा इनकी ज़िंदगी में बदलाव आया है। बहुत सारी चीज़ें जो ये गहराई से नहीं देखते थे, जैसे कि वाटरफॉल अगर इस पर्सन को पसंद नहीं था या बारिश पसंद नहीं थी, तो कहीं ना कहीं अभी पसंद आने लगा है। बहुत सब कुछ खूबसूरत लगने लगा है इस पर्सन को। अगर ये पहले पर्सन एडिक्शन नहीं था फैशन स्टाइल से, तो आपको देखकर ये फैशन में रहने लगे, स्टाइल में रहते हैं, अच्छा परफ्यूम्स यूज़ करते हैं, तो कहीं ना कहीं इनका वीनस एक्टिवेट है या फिर आपका वीनस एक्टिवेट है, बैलेंस में है। तो इसके वजह से वीनस अगर बैलेंस में है ना, तो एक बहुत ही खुशबू आती है शरीर से, इंसान के बहुत ही अच्छी खुशबू आती है, इंसान का रहन सहन बदल जाता है, बहुत स्टाइलिश रहने लगता है पर्सन। तो यहाँ पर मुझे यही फील होता है कि वीनस एक्टिवेटेड है आपका या आपके पर्सन का, और लव लाइफ के लिए वीनस एक्टिवेट होना बहुत ही ज़रूरी है। तो ये पर्सन साथ निभाएंगे, साथ निभाना चाहते हैं, आपको वो हर खुशी देना चाहते हैं जिसके आप हकदार हैं, या जो भी आपने इस पर्सन को कहा है वो हर एक वादा ये पर्सन निभाना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर नज़र आता है। तो यहाँ पर जो लकी नंबर है वो लकी नंबर थ्री आया है, साथ ही साथ यहाँ पर लकी नंबर पाँच भी आया हुआ है और लकी नंबर चार भी है। तो three five four, three five four कुछ ना कुछ कहना चाहता है। थ्री फाइव फोर ज़रूर क्लेम कीजिए इस नंबर को, कुछ ना कुछ कहना चाहते हैं। यहाँ पर मुझे ये लगता है जैसे कि ये पर्सन मई में बॉर्न होंगे, मई में इनका बर्थडे हो सकता है, साथ ही साथ नवंबर में बॉर्न हो सकते हैं ये पर्सन, दिसंबर बॉर्न हो सकते हैं या फिर मार्च में बॉर्न हो सकते हैं। ये पर्सन का नाम एल लेटर से हो सकता है, एल यहाँ पर प्रोमिनेंट है, बहुत स्ट्रांगली दिखाई देता है। एम लेटर से नाम हो सकता है, you later से नाम हो सकता है, जी लेटर से ये पर्सन का नाम हो सकता है, एस लेटर से नाम हो सकता है, पी लेटर से नाम हो सकता है, के लेटर से नाम हो सकता है, ए लेटर भी यहाँ पर मुझे दिखाई देता है। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन एक नई शुरुआत आपके साथ करना चाहते हैं और कहीं ना कहीं ये पर्सन को एक स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन है आपकी तरफ। अगर no contact सिचुएशन है आप दोनों में तो पर्सन जल्दी आपकी तरफ आएंगे, क्योंकि ये बुरा वक्त नहीं रख सकते अपनी ज़िंदगी में। ये अपनी लाइफ एंजॉय करना चाहते हैं, साथ ही साथ आपके साथ ही एंजॉय करना चाहते हैं। तो अगर बुरा वक्त चल रहा है आप दोनों के बीच तो उसे ख़त्म करना चाहते हैं और नई शुरुआत, क्योंकि यहाँ पर डेथ का कार्ड है। डेथ का कार्ड ये कहता है कि आपको उम्मीद नहीं हारनी चाहिए, एक अच्छा वक्त आएगा, अंधेरा अभी है लेकिन उजाले की किरण भी यहाँ पर दिखाई देती है। तो कहीं ना कहीं अगर आप दोनों में कुछ भी बुरा वक्त चल रहा है या फिर अंधेरा ही अंधेरा है, आपको रास्ता ही नहीं दिखाई देता है कि आगे कैसा रहेगा ये ज़िंदगी का सफ़र इस इंसान के साथ, तो बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि ये आपकी ज़िंदगी में एक उजाले के किरण जैसे हैं, क्योंकि इनके साथ आपकी खुशी जुड़ी है। पर्सन माने या ना माने, आपको तो स्ट्रांगली लगता है कि आपकी खुशियाँ इसी पर्सन के साथ जुड़ी हुई है और जितना खुश आप इस पर्सन के साथ रहते हैं, भले आपका दिन कैसा भी जाए पूरा दिन, लेकिन ये पर्सन का एक मैसेज भी आ जाए या एक कॉल, तो भी आपका दिन बहुत ही खुश हो जाता है, क्योंकि वो एनर्जी उनकी है जो आपको खुश कर देती है। तो इसी से आपको समझना चाहिए ना कि ये सोलमेट कनेक्शन है। इनकी आवाज़ से ही आपको खुशी होती है, इनकी कॉल या मैसेज। बाकी सब लोग, दोस्त लोग आपको कॉल मैसेज करते हैं तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप ऐसे के ऐसे रहते हैं, लेकिन इस पर्सन के एक फ़ोन से आप हंसने लगते हैं, स्माइल आ जाते हैं चेहरे पर, मुस्कुराने लगते हैं। तो इसी को प्यार कहते हैं। तो ये रिश्ता आसानी से नहीं टूटेगा। साथ ही साथ यहाँ पर मुझे ये भी लगता है लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप जैसे पहले भी आया था, तो अभी भी मुझे ये लगता है कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है। आप बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रहे हैं क्योंकि लॉन्ग डिस्टेंस है, इसलिए मुझे इंतज़ार लगता है कि ट्रैवल करके कभी-कभी मिलते हैं इस पर्सन को। अगर फ्यूचर की बात करें तो ये पर्सन हर खुशी आपको देंगे अगर आपका रिश्ता इस पर्सन के साथ होता है या आगे आप फ्यूचर एक साथ देखते हैं तो ये पर्सन हर खुशी आपको देना चाहते हैं और ये पर्सन लॉयल भी रहेंगे। ये पक्का अपना वादा निभाएंगे, आपका साथ नहीं छोड़ेंगे, आपकी खुशी के लिए हर एक सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार हैं, जैसा आप कहेंगे वैसी बात मानने वाले। लेकिन ये पर्सन यही चाहते हैं ना कि आप उनको सपोर्ट करो, आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। हो सकता है कि ये पर्सन इजीली किसी के ऊपर विश्वास रख देते हैं और बाद में इनको धोखा मिलता है। हो सकता है पैसे के मामले में अगर किसी ने इनसे पैसे वगैरह मांगे तो ये तुरंत दे देते हैं और बाद में इनको वापस नहीं देते। तो इस टाइप के पर्सन भी हो सकते हैं कि जो बहुत ज़्यादा चालाक नहीं है लेकिन दिल से सोचते हैं, और ऐसे लोग बहुत ही कम होते हैं दुनिया में जो दिल से रिश्ते निभाते हैं और दिल से रिश्ता कायम करते हैं। तो ये पर्सन को आपको बिल्कुल खोना नहीं चाहिए, इस पर्सन को आपको समझने की ज़रूरत है, ऐसा मुझे फील होता है। ये पर्सन के ऊपर अगर आप गुस्सा करेंगे तो ये दूर जाएंगे, क्योंकि ये सब इनको पसंद नहीं है। गुस्सा करना, एटीट्यूड में रहना, ये सीधे साधे लोगों से कनेक्ट हो जाते हैं क्योंकि इनका नेचर ही ऐसा है। इनको ये झगड़ा, लड़ाई या ज़ोर से बात करना ये पसंद नहीं है। तो ये शांत स्वभाव के हैं और इनके साथ आपका स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होते हुए आने वाले दिनों में मुझे दिखाई देता है। जैसे मैंने कहा कि यहाँ पर भी अक्टूबर दिसंबर बहुत ही लकी आपके लिए रहने वाला है वक्त।
अक्टूबर की एनर्जी बार बार आ रही है, तो अक्टूबर और दिसंबर बहुत ही अच्छा वक्त रहने वाला है आप दोनों के लिए। और एंजल्स की ब्लेसिंग्स भी यहाँ पर है, क्योंकि टेम्परेंस का कार्ड आया है तो एंजल्स की ब्लेसिंग्स हैं। साथ ही साथ ये रिश्ता अगर कोई तोड़ने की कोशिश करता है या फिर आप दोनों के बीच आने की कोशिश करता है तो भी सक्सेसफुल नहीं होगा। भले कुछ टाइम के लिए दूरियां हो सकती हैं आप दोनों में, लेकिन हमेशा के लिए आपका रिश्ता तोड़ना किसी को मुश्किल, किसी के लिए मुमकिन नहीं है, नामुमकिन है, क्योंकि ये भगवान ने जोड़ा हुआ रिश्ता है। तो ऐसे कोई भी आकर बाहर का इंसान आपका रिश्ता नहीं तोड़ सकता। लेकिन एक इंसान से आपको संभाल कर रहना है। एक लेडी है कोई जो यहाँ पर दिखाई देती है, एक लेडी है कोई जो आप दोनों से जलस है, इस रिश्ते से जलस है। तो सोच लीजिए कौन है आपके आजू बाजू में हो सकती है, कोई लेडी आपके फैमिली में हो सकती है जो नहीं चाहती कि ये रिश्ता हो, तो उनसे दूर रहना आपको बहुत ज़रूरी है। या फिर आपका या आपके पार्टनर का पास्ट में कोई रहा होगा जो कि इस बार भी उनको तकलीफ देती है या देना चाहती है। कोई लेडी है, कोई फीमेल है जिससे आपको संभल कर रहना चाहिए। आसानी से किसी के ऊपर आपको विश्वास नहीं रखना चाहिए और किसी की बातों में नहीं आना चाहिए। अच्छा वक्त आपकी ज़िंदगी में आ रहा है, यूनिवर्स और डिवाइन की ब्लेसिंग्स आपके ऊपर है और रिश्ता मजबूत होते हुए मुझे नजर आता है। तो क्लेम कीजिए इस एनर्जी को। आज के रीडिंग में इतना ही। अगर आप पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप पर आप मैसेज कीजिए, वहाँ पर आपको डिटेल्स मिलेंगी। उसके बाद आप मुझसे पर्सनली बात भी कर सकते हैं, चैट भी कर सकते हैं। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.